Hello friends, welcome back to the channel. Channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की ये वीडियो है कुछ खास उन सभी लोगों के लिए, एक मोटिवेशन की तरह है ये। एक एजुकेशन सेक्टर से अगर आप जुड़े हैं तो आप लोगों के लिए, या आप किसी भी सेक्टर से जुड़े हैं कि आप किसी भी सिचुएशन में कैसे कुछ नया कर सकते हैं, ये वीडियो कुछ इसलिए है। तो इस वीडियो में हम एग्जांपल ले रहे हैं एक गवर्नमेंट स्कूल के प्रिंसिपल का, जिसने कि पाँच स्टेप का प्लान बनाया और अपने स्टूडेंट्स को कैसे वो लॉकडाउन के ड्यूरिंग एंगेज रख रही है और कुछ नया सिखा रही है। ये एक ऐसा टाइम है लॉकडाउन का जहाँ पर काफी जो प्राइवेट स्कूल्स हैं सिर्फ फीस पर ध्यान दे रहे हैं कि फीस लेनी है, इसलिए हमें अब बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस चलानी है और बच्चों को काम देना है, बच्चों को पढ़ाना है। व्हाट्सएप पे वो भेजते हैं उनका कार्य, जो भी उनका होमवर्क है वो बच्चों को करना होता है और एक तरीके से दिखा रहे हैं कि हम किसी ना किसी तरीके से बच्चे को पढ़ा रहे हैं। लेकिन ये सबको पता है कि जो एक्चुअल क्लास है वो तभी स्टार्ट हो पाएगी जब आपके स्कूल चालू होंगे और तभी आपकी कुछ एक्चुअल जो है लर्निंग वो हो पाएगी। क्योंकि इस टाइम पे छोटे से छोटा बच्चा, चाहे वो आपका फर्स्ट क्लास में है, सेकंड क्लास में है, उन बच्चों को भी ऑनलाइन के थ्रू पढ़ाया जा रहा है, उनको बहुत कुछ कम ही उसमें समझ में आ रहा है। तो आज की इस वीडियो में क्या खास है, ये वीडियो आपको अंत तक देखनी है ताकि आपको पता चले कि आप किसी भी सिचुएशन में अपने आप को, जो हम कई बार सीवी में भी लिखते हैं या हम बोलते हैं कि I can adapt, adapt any environment और I can adapt any situation, उसका मतलब क्या होता है। क्या आप एनवायरनमेंट में खुद को अडेप्ट कर पा रहे हैं, खुद को परिस्थितियों के अनुकूल बना पाते हैं या नहीं बना पाते हैं। तो ये वीडियो इसीलिए है। तो इसी तरीके की motivational video अगर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। हम आपके लिए कोशिश करेंगे कि ऐसी वीडियो वीकली या मंथली आपके लिए लेकर आएं जो भी बेस्ट हो, और हम रियल लाइफ एग्जांपल लेकर आएं ताकि आपको कुछ सीखने को मिले और एक आपको एग्जाम्पल के तौर पे पता चले कि कैसे हाँ आप कुछ कर सकते हैं। तो ये जो प्रिंसिपल है उन्होंने एक सिंपल फाइव स्टेप का प्लान बनाया, यानी कि पाँच स्टेप्स है उस प्लान के, और ये इंश्योर किया कि जो उसके स्टूडेंट्स है वो एंगेज भी रहेंगे और कुछ ना कुछ सीखेंगे भी। तो इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं। तो सबसे पहले ये जो मैंने स्टोरी उठाई है ये मैं कर्टसी देती हूँ the better India dot com को। ये लिखी गई है स्टोरी बैदुरिया सेन ने और एडिट किया गया है इसको श्रुति सिंघल ने। तो ये जो स्टोरी है मैंने वहां से ली है। तो इस जो स्टोरी का मतलब है वो सिर्फ आपका एजुकेशन और इंफॉर्मेशन और एक motivational video की तरह इसको यूज करना है और इसका कोई भी पर्पस नहीं है। तो एक कोट से शुरू करते हैं। It is not the strongest of the species that survive, nor the most intelligent, but the one most responsive to change. ये चार्ल्स डार्विन का कोट है। इस कोट में क्या कहा गया है कि वो स्पीसीज या वो जाति, वो प्रजाति स्ट्रोंग नहीं होती जो सरवाइव करती है। कौन सी वाली? जो ज्यादा इंटेलिजेंट होती है वो स्ट्रोंगेस्ट नहीं होती, बल्कि वो होती है जो चेंज में सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिव होती है, जो चेंज को सबसे ज्यादा अडेप्ट कर लेती है, जो परिस्थितियों के अनुकूल हो जाती है, वही सबसे स्ट्रोंगेस्ट जाति होती है।
तो ये इस कोट का मतलब है। आइए अब हम इसको देखते हैं एक उदाहरण के तौर पर। तो ये इनका जो नाम है जो मैंने आपको दिखाया, ये पिंकी गुप्ता है और ये प्रिंसिपल है नवयुग स्कूल की दरभंगा हाउस दिल्ली में। ये अपने ऐसे ही यूजुअली बिजी थी अपनी वर्किंग डेज में जो हमेशा रहती थी। जब इनका स्कूल ओपन था तो ये हमेशा साढ़े चार बजे सुबह उठती थी, अपना घर का काम करके साढ़े सात बजे अपने घर से निकलती थी और ड्राइव करके एक घंटे के अराउंड अपने स्कूल में पहुंचती थी। वही स्कूल में ये दो ढाई ढाई बजे तक इनका स्कूल होता था और उसके बाद वो कुछ समय बिताती थी अपने ऑफिशियल वर्क को कंप्लीट करने में और फिर वापस से उतना ही एक घंटे का लॉन्ग ड्राइव करके अपने घर आती थी। लेकिन लॉकडाउन है क्योंकि 23 मार्च से, तो आप ये सोचोगे she is having it easy at home, तो अब वो अपने आप को आराम से बिता सकती थी अपना टाइम, क्योंकि वो सुबह साढ़े चार बजे उठती थी और अपना काम करके चार पांच बजे तक अपने घर पहुंचती होंगी। तो अब उसके पास पूरा टाइम था कि लॉकडाउन में वो पूरा ईजी अपना टाइम स्पेंड कर सके। लेकिन उन्होंने क्या अलग किया, but this is not the case. लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, उन्होंने आराम से समय नहीं बिताया। She was quick to adapt to the changing circumstances. वो बड़ा ही उन्होंने तीव्रता दिखाई, बड़ी जल्दी दिखाई कि जो चेंज हो रहे हैं सर्कमस्टांसेस उनको उन्होंने अडॉप्ट कर लिया। और ये बात कहीं ना कहीं सही भी है कि अगर आप परिस्थितियों के अनुकूल नहीं ढलते हो तो आप आगे सक्सेस नहीं हो पाते हो। उदाहरण के तौर पर हम लेते हैं, कोरोना वायरस है अभी पूरी इंडिया में। इंडिया में ना तो पीपीई किट बनती थी, ना ही हमारे यहाँ इतने सैनिटाइजर बनते थे और ना ही हमारे यहाँ इतने मास्क बनते थे। लेकिन अगर अभी आप देख पाएंगे तो इंडिया सेकंड नंबर पे है पूरे वर्ल्ड में जो पीपीई किट को तैयार करता है। काफी कंपनियां आगे आए, काफी कंपनीज अपने प्रपोजल लेकर आए। अब हमारे यहाँ पे सैनिटाइजर भी खूब बनता है, मास्क भी काफी है और पीपीई किट भी हम सेकंड नंबर पर, वर्ल्ड के सेकंड नंबर पर तैयार करते हैं। काफी गारमेंट्स कंपनी थी, गारमेंट्स फैक्ट्री जो कपड़े बनाती थी, लेकिन उन्होंने खुद को स्विच कर लिया पीपीई, सैनिटाइजर और मास्क। अब हमारे यहाँ पे इतनी किल्लत है कि लोग भी कुछ लेने से मना कर रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी इतना फ्लो हम मार्केट में बना चुके हैं। तो ये एक होता है कि आप सिचुएशन के अकॉर्डिंग अडॉप्ट हो गए, क्योंकि अगर वो गारमेंट्स कंपनी पीपीई किट या ये सब नहीं बनाती तो क्या होता, वो गारमेंट बिजनेस में ही रह जाती, उनको उतना जो है फायदा नहीं हो पाता। तो अभी क्या था कि प्रिंसिपल ओपन तो कब, कब होगा स्कूल अभी कुछ नहीं पता है, क्योंकि वो सिचुएशन देख ही चुकी है। अब उनका स्टाफ भी घर पे है और उनके स्टूडेंट्स भी घर पे हैं। तो first mover among the school leaders we have been working with, they could all hear the learning crisis bell ringing loud and clear. तो इस टाइम पे क्या आ गया एक तरीके से, क्योंकि बच्चे अब सीख नहीं पा रहे थे कुछ, तो एक टाइम एक तरीके से आप इस चीज को बोल सकते हैं लर्निंग क्राइसिस आ गया, यानी कि लर्निंग क्राइसिस है, लर्न, लर्निंग उतने अच्छे से नहीं हो पा रही जितने अच्छे से हो पाती है, ये लाउड एंड क्लियर है।
तो फॉरमोस्ट जो प्रॉब्लम है that school leader like Pinky Gupta wanted to tackle was engaging students. उनकी जो प्रॉब्लम थी सबसे पहले स्कूल लीडर की, क्योंकि एक प्रिंसिपल के तौर पर उनको सोचना है, तो क्या था, एक तो स्टूडेंट्स एंगेज रहें अपने घर पर रहकर ही, ताकि वो बाहर ना निकलें, और जो कंटिन्यूटी रहे लर्निंग में भी, सीखे भी वो अच्छे से। तो उन्होंने अपने एक्सपीरियंस से क्या किया, when a child misses a week of the school to attend familiar function, teacher had to put extra effort to bring them to speed up when they return. उनका एक्सपीरियंस है कि जब कोई बच्चा अगर एक हफ्ता किसी फैमिली फंक्शन की वजह से छुट्टी पर चला जाता है ना, तो टीचर को बहुत सारा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ता है उस बच्चे को उसी स्पीड में लाने के लिए। और अब तो ऐसा टाइम है कि school leader had to volunteer to help those teachers. अब जो जो स्कूल के लीडर हैं वो वॉलंटियर बने हैं, वो आगे आए हैं ताकि उन टीचर्स की मदद कर सके। And now with the lockdown lasting nearly 2 months and the possibility of school closure for an undefined time, अभी लॉकडाउन 2 महीने के लिए हो चुका है लगभग, लेकिन स्कूल कब खुलेगा इस पे कोई भी डेफिनेट टाइम नहीं है, क्योंकि स्कूल एक ऐसी जगह है जहां पर बहुत सारे बच्चे होते हैं, बहुत सारे टीचर, एक काफी भीड़ भाड़ का इलाका आप कह सकते हो, जो कोरोना के टाइम पे इतना जल्दी नहीं खुलने वाले हैं स्कूल। तो इम्प्रूवमेंट स्टूडेंट्स में कैसी बनाई जाए, जो आप लास्ट कभी कई बार अपने बच्चों को देखा भी होगा, जब गर्मियों की छुट्टी पड़ती है ना, कुछ बच्चे अपना पुराना सिखाया सब भूल जाते हैं, और ये तो 2 महीने के टाइम हो गया और आगे पता नहीं कब तक, तो काफी बच्चे जो लर्निंग से पीछे छूट रहे हैं उन सबको एक स्टैक पर लाना कितना मुश्किल काम है। तो वो जो लीडर है स्कूल की गुप्ता, उन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया, 5 स्टेप प्लान बनाया कि इंश्योर कर सके लर्निंग और एंगेज कर सके। अगर आप नहीं जानते तो ये है पिंकी गुप्ता जो नवयुग स्कूल की प्रिंसिपल है। स्टेप 1 उन्होंने क्या लिया, गेटिंग एवरीथिंग टुगेदर। जब तक आप सबको इकट्ठा नहीं करोगे तब तक कैसे चलेगा, तभी तो आप लर्निंग कर पाओगे कि सारे के सारे स्टूडेंट्स इन्वॉल्व हो, सारे के सारे टीचर्स इन्वॉल्व हो। तो गुप्ता ने अपने एक, देखिए अब आप एजुकेशन फील्ड में हैं तो आपको मतलब एक तरीके से सिचुएशन को अडॉप्ट करना मतलब क्या, आपको टेक्नोलॉजी को भी साथ में लेके चलना है। अब वो टीचर नहीं रहा जो सिर्फ ब-, स्कूल में, अ, बुक खोली और पढ़ा दिया और हो गया, या फिर आपने कुछ रट लिया और आपने पढ़ा दिया। अब स्टूडेंट, अब जो टीचर है उसको टेक्नोलॉजी भी आनी चाहिए, उसको कंप्यूटर आना चाहिए, उसको social media networking site use आनी चाहिए, तो सारी चीजें लगभग आनी चाहिए, उसको कुछ टेक्नोलॉजी भी आनी चाहिए, तभी एक अच्छा टीचर हो पाएगा। तो गुप्ता का जो फर्स्ट स्टेप था वो था कि हर एक, अ, स्टाफ को, हर एक स्टूडेंट को एक कॉमन प्लेटफॉर्म पर लेके आना। और कॉमन प्लेटफॉर्म आज के टाइम पे जो नॉर्मली है वो क्या है कि उसने स्टूडेंट्स और पेरेंट्स को ग्रेड वाइज whatsapp ग्रुप में ऐड कर दिया।
पेरेंट्स को या स्टूडेंट्स को। स्टूडेंट्स अगर स्टूडेंट्स बड़े हैं तो उनको, अदरवाइज पेरेंट्स को, जिसे छोटे ग्रेड के बच्चे हैं तो उन केस में पेरेंट्स को उन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया। When a significant number of students were missing, अगर जितने भी बच्चे उस ग्रुप से मिसिंग थे, क्योंकि कई बार क्या होता है जो नंबर आप यूज करते हो वो व्हाट्सएप पर नहीं होता, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एफर्ट लगाए, उन्होंने पेरेंट्स को कॉल किया, उनके अल्टरनेटिव व्हाट्सएप नंबर लिया। अगर स्मार्टफोन है तो उन्होंने बोला कि व्हाट्सएप को डाउनलोड करो अगर यूज नहीं करते हो तो, और वहां पर सब लोगों को इकट्ठा किया। उन्होंने इंश्योर किया कि पिचासी परसेंट तक स्टूडेंट व्हाट्सएप ग्रुप पे आ गए थे थ्रू दिस एक्सरसाइज। और टीचर्स भी उन ग्रुप्स के पार्ट थे। जैसे जैसे ग्रेड, मान लीजिए उन्होंने बना दिया first class, second class, third class, fourth class, fifth class, इस तरीके से ग्रेड, और टीचर को जो जो जिस क्लास में पढ़ाता है, मान लो ऐसे ऐसे ऐड कर दिया, मान लो सिक्स में कोई पढ़ाता है, एट्थ में भी कोई पढ़ाता है, टेंथ में पढ़ाता है, तो उन्होंने ग्रेड के वाइज सबको ऐड कर दिया। तो ये था उनका फर्स्ट स्टेप। सेकंड स्टेप क्या था, अब टाइम टेबल बनाना था। टाइम टेबल उसी तरीके से जैसे कि स्टूडेंट स्कूल में बनता है, लेकिन पूरा फुल फ्लैश वो टाइम टेबल नहीं था। तो इस टाइम टेबल में क्या अलग था, टाइम टेबल पे बनाना ही नहीं, सिर्फ टाइम टेबल को बनाना ही काफी नहीं है, टाइम टेबल को पालन करना भी था। तो surprisingly it did not differ much from the usual school time table. तो एक तरीके से उन्होंने ऐसे टाइम टेबल बनाया जो स्कूल से काफी अलग नहीं था। ऑफकोर्स उसमें कुछ एडजस्टमेंट करने पड़े, लेकिन इतना भी अलग नहीं था स्कूल टाइम टेबल से। तो उन्होंने दो टाइम स्लॉट बनाए दो घंटे के। एक तो उन्होंने बनाया साढ़े आठ से साढ़े दस तक टीचर्स के लिए। उस साढ़े आठ से साढ़े दस में क्या करेंगे, टीचर असाइन करेंगे, स्टूडेंट्स को काम देंगे, स्टूडेंट कंप्लीट करेंगे अपना काम, पूरे दिन का उनके पास टाइम है और उनको वो काम सबमिट करना है चार से पांच बजे तक शाम को। अब आपको सुबह काम मिल रहा है, आपके पास दिन में चा-, चार से पांच आपको वो सबमिट करना है, तो अब आपके पास रात का टाइम नहीं है, आपको पूरा दिन एंगेज रहना है, आपको जो काम दिया गया है वो आपको काम करना है। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स जो है एंगेज हो गए। एक ट्रेंड है, वो ट्रेंड क्या है कि जो लो इनकम हाउस होल्ड है ना, उनका नियरली इम्पॉसिबल हो जाता है कोई स्लॉट फिक्स टाइमिंग पे टीच करना या लर्निंग करना। तो हर एक हाउस होल्ड के अपने चैलेंज थे। पेरेंट्स भी इंपॉर्टेंट थे क्योंकि जो छोटे बच्चे उनका काम पेरेंट्स करवाते हैं या उनको पढ़ाते हैं। एक गुड डिग्री ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी आ गई पेरेंट्स में भी कि साढ़े आठ बजे उनका काम आएगा और चार से पांच बजे उनके बच्चों को सबमिट करना है, तो वो भी अपने बच्चों को असिस्ट कर पा रहे थे उस दिन के टाइम में, क्योंकि चार से पांच तक, सुबह साढ़े आठ से दस से लेकर चार से पांच बजे तक आपके पास पूरा टाइम होता है। लीला देवी जो मदर है, एक फिफ्थ ग्रेड अभिषेक, कोई उनका बच्चा है इनके स्कूल में फिफ्थ ग्रेड में अभिषेक, उनकी मदर है लीला देवी, उन्होंने भी शेयर किया कि she had to ask her relatives to recharge her phone with a data pack as they were in debt of forty thousand rupees this year.
काफी बच्चे थे जो अभी आपको पता ही है कोरोना की वजह से, लॉकडाउन की वजह से फाइनेंशियल क्राइसिस है, तो उन्होंने अपने रिलेटिव से भी अपना मोबाइल रिचार्ज करवाया, डाटा पैक करवाया। तथा sole bread earner her husband lost his job in January, क्योंकि उनके हस्बैंड की जॉब चली गई थी जनवरी में, तो उन्होंने अपनी सैडनेस डिस्क्राइब की। उन्होंने खुद ओल्ड नोटबुक से डगअप किया, एम्प्टी पेजेस फाड़े, उनको स्टिच किया टुगेदर ताकि एक नोटबुक बन सके उनके स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन उनकी लर्निंग चालू रहे। इसी तरीके से एक फादर है फिफ्थ ग्रेडर अनामिका के राम सिंह, उन्होंने भी अपनी स्टोरी बताई कि इनिशियली उनको एक मोबाइल फोन बोरो करना पड़ा अपने पड़ोसी से, क्योंकि उनके पास स्मार्टफोन नहीं था, ताकि अनामिका की स्टडी अच्छे से चले। तो he would have to leave home in the mornings of his work as a driver and Anamika would not have access to his phone, क्योंकि उनके पापा क्या थे, एक ड्राइवर थे, तो ड्राइवर के पास लगभग होता है स्मार्टफोन, तो वो उनको वो घर से चले जाते थे, तो उस टाइम पे अनामिका एक्सेस नहीं कर पाती थी उनका फोन। लेकिन अब फिक्स्ड मॉर्निंग शेड्यूल में क्या हुआ कि अनामिका को एक्सपेक्टेड है कि साढ़े आठ से साढ़े दस बजे तक ही फोन चाहिए, तो उसको अब अपने पड़ोसी से उधार लेने की जरूरत नहीं थी। साढ़े आठ से साढ़े दस तक उसके पापा उसको फोन दे देते थे, वो काम कर लेती थी और चार से पांच में सबमिट हो जाता था। अब बीच बीच में ये नहीं रहा कि कभी भी स्कूल की कॉल आ जाएगी, कभी भी स्कूल का काम आ जाएगा, तो एक फिक्स्ड स्लॉट से ये फायदा हुआ। जो लोग किसी ना किसी तरीके से फोन है घर में सब यूज करते हैं या एक ही स्मार्टफोन है, तो वो प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो गई। स्टेप थ्री क्या था, अब टीचर कैसे काम देगा, टीचर व्हाट्सएप ग्रुप पे काम देगा। जैसे आप देख सकते हैं उन्होंने टेक्स्ट बुक की फोटो खींच के भेज दी कि ये पेज वाला काम करना है, या पेज नंबर दे दिया ये वाला काम करना है, या उन्होंने इस तरीके से दे दिया, देखिए जैसे 25 अप्रैल को काम दिया, ये 24 चैप्टर टू के शेप्स एंड एंगल वाला, आपको एंगल के नेम बताने हैं और जो है एक्यूट है, राइट है, ऑब्ट्यूज है, तो इस तरीके का पूरा काम जो है व्हाट्सएप पर उनको मिल रहा है। One of the reason to give a two-hour window for the teacher was to keep them relatively free for the rest of the day. अब टीचर्स को भी एक फायदा हो गया कि उनको दो घंटे तो काम करना है, साढ़े आठ से साढ़े दस, उसके बाद वो भी अपने पूरे टाइम के लिए फ्री हैं। तो most school leader understand that working while managing household chores is a difficult juggle. पहले क्या होता था, अगर आप टीचर भी हैं, आप घर पर है ना, वर्क फ्रॉम होम, तो वर्क एट होम भी हो, वर्क ऑफ होम भी हो ही जाता है। वर्क फ्रॉम होम में वर्क फ्रॉम होम भी होता ही है, यानी कि आप घर से काम तो कर ही रहे हैं लेकिन घर का काम भी होता है, चाहे आप मतलब टीचर हैं या कोई से भी फील्ड में हैं। तो आप घर के काम के बीच में आपको ये हो जाता था कि अभी स्टूडेंट्स को पढ़ाना है या घर का काम रह गया या फैमिली है, तो सबका एक अलग अलग था। लेकिन अब टीचर को भी फायदा हो गया कि दो आवर का विंडो है, साढ़े आठ से साढ़े दस मुझे फ्री रहना है और इस टाइम पे मुझे बच्चों को पढ़ाना है। तो ये एक तरीके से अच्छा इंपॉर्टेंट काम हो गया, ये इंटरेस्टिंग भी हो गया कि स्टूडेंट भी एंगेज है और टीचर का भी अपना फिक्स्ड स्लॉट हो गई है। तो typically teacher send photos of content followed by an audio message. तो टीचर क्या कर सकते थे, व्हाट्सएप में ऑडियो मैसेज चले जाते हैं, वो फोटोज भेज देते कि ये वाला कंटेंट आपको काम करना है, ऑडियो मैसेज भेज देते, कुछ समझाना था, था शॉर्ट असाइनमेंट दे देते, यानी कि दो तीन क्वेश्चन दे दिए जिसमें स्टूडेंट्स को आंसर देने होते थे। तो task was complemented by video link भी दे देते थे, फोटोग्राफ्स भी भेज देते थे। तो इस तरीके से एक अच्छा सिखाने का मोड बन गया, मतलब आप ऑडियो भी सिखा, आप ऑडियो से भी सिखा रहे हो, आप वीडियो से भी सिखा रहे हो, आप असाइनमेंट भी दे रहे हो, आप फोटोज भी भेज रहे हो, मतलब इस तरीके से काफी अच्छा जो है इंप्रेशन हो गया, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप में आपको ये काफी सारी फैसिलिटी मिल जाती है। अब स्टेप फोर क्या था, cold calling student to submit their work. ऐसा भी टाइम होगा कि ऐसा तो नहीं हुआ कि जैसे हमने ग्रुप बना दिया, स्टूडेंट भी सारे एक्टिव थे और चार से पांच सब काम भेजने लगे। कोल्ड कॉलिंग भी होती थी, यानी कि जो स्टूडेंट काम नहीं भेजते उनको कॉल भी करना होता था। तो ये वाला थोड़ा सा काम क्या था, स्टूडेंट्स को दिया गया जो वर्क शॉर्ट एंड क्रिप्स। तो most enjoyed working on them, it did not take a lot of time, ज्यादा टाइम नहीं लगता था इसमें। एक प्रॉब्लम ये थी कि some school leaders faced an overwhelming number of students response after they finish their work everyone. तो इसमें उन्होंने वॉलंटियर से काम लिया, यानी कि टीचर कॉल कर रहा है तो इसमें काफी वॉलंटियर्स उन्होंने किए जो कॉल करेंगे और बच्चे को बोलेंगे सबमिट करने के लिए काम। स्टेप फाइव क्या हुआ, अब बच्चे ने काम किया तो कॉपी भी तो चेक करनी है, आपको पता ही है आप जब कोई फोटो आपको भेजता है आप फोटो पे रिस्पॉन्स कर सकते हो, आपको लिखने के लिए मिलता है व्हाट्सएप ग्रुप पे। देखिए जैसे इन्होंने ये स्टार बना दिया है, यहाँ पे चेक कर दिया है, ये इस मिस्टेक को क्लिक कर दिया है, तो एक आपका एक लर्निंग का तरीका है। बस आपको वैसे ही कॉपी चेक करनी है जैसे आप चेक करते थे। तो बस आपको क्या है, अभी आप डिजिटली करके उनको दे रहे हो, उनको पता चल रहा है कि क्या गलती है और वो सीख भी रहे हैं। तो ये फाइनल स्टेप्स था जिसमें कि वर्चुअल टीचिंग लर्निंग हुई cycle of the day. When I, uh, when I uh, selected few students submit their work, it was time for teacher to evaluate them. अब बच्चे ने काम देना शुरू कर दिया, अपना सबमिट करना शुरू कर दिया। अब टीचर का काम है उनको इवेल्युएट करना। फीडबैक यहाँ पर इतना डिटेल में नहीं दे पाते, लेकिन चैलेंज था कि आप इस चैलेंज को भी टैकल कर सकते हैं। कैसे? अगर आपको फीडबैक देना है तो आप ऑडियो मैसेज में भी दे सकते हो। जब भी उनको कोई स्टूडेंट को समझ नहीं आ रहा तो आप उनको ऑडियो मैसेज के जरूर भी समझा सकते हो। एक सेल्फ इवेल्युएशन, पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व करके भी भेज सकते हो। तो इस तरीके से ये फाइव स्टेप का प्लान काफी अच्छा रहा, टीचर के लिए भी, स्टूडेंट के लिए भी। फिक्स स्लॉट मिला, बच्चे भी एंगेजिंग रहे और लर्निंग भी बनी रही। इसके साथ साथ अब टीचर के लिए क्या हुआ, वीकली टीचर मीटिंग होने लगी, जिसमें कि वो बताते थे कि वो स्टूडेंट्स को क्या पढ़ाने वाले हैं इस वीक में और क्या प्लान रहेगा। प्लानिंग हमेशा अच्छी होती है, प्लानिंग अगर आप करके चलते तो काफी कुछ जो है आपका सोल्व हो जाता है फर्स्ट स्टेप पे ही। तो यहाँ पे प्रोसेस के बारे में होता था कि कुछ लोग आइडिया देते थे कि वो अपने काम को कैसे करना है, तो यहाँ पर काफी मदद मिल जाती थी। एडेप्टिंग क्विकली, टीचर की बात करो या स्टूडेंट की बात करो तो जल्दी ज्यादा टाइम नहीं लगता, क्योंकि व्हाट्सएप ही आजकल सब यूज करते हैं, तो एक तरीके से बड़ा ही जल्दी एडेप्ट भी हो गया। तो Gupta opinions that music is one of the most sought after class that school and look forward it. Fifth grader Abhishek says that he records a song multiple times to get the perfect tune. He says, अब काफी जो बच्चे उनकी कल्चरल एक्टिविटी इतनी जल्दी तो हो नहीं पाएगी, लेकिन जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल है, इनको सिंगिंग पसंद है, किसी बच्चे को, अभिषेक को, तो वो क्या करता था, वो रिकॉर्ड करके अपनी भेज सकता है। मॉर्निंग असेंबली हो सकती है, किसी की म्यूजिक क्लास है तो वो भी वहां पर आराम से हो सकती है रिकॉर्ड करके। Connecting to the last mile students, पिचासी परसेंट स्टूडेंट तो ऑलरेडी इंक्लूड हो गए थे, कुछ ही बच्चे थे जो नहीं हुए थे, तो उनको भी किसी ना किसी तरीके से कनेक्ट करना ये भी मोटो था। होस्टिंग इवेंट्स, इवेंट्स आप होस्ट कर सकते हो, फैंसी डांस कंपटीशन जिसमें आप वर्चुअल कम्युनिकेशन कर सकते हो, वीडियो कॉल के थ्रू कर सकते हो, आप फोटो खींच के भेज सकते हो, काफी तरीके से ऐसे कर सकते हैं। अभी आप देखेंगे कि जैसे कंपनीज है उनको भी तो एम्प्लॉय एंगेजमेंट एक्टिविटी ऐसे ही करवानी है, वो भी तो ऐसे ही करवाते हैं। मान लीजिए व्हाट्सएप पर ही आपने अंताक्षरी खिलवा दी, तंबोला खिलवा दिया, ट्रेजर हंट खिलवा दिया, और भी बहुत सारे गेम्स है जो आप यहाँ पर करवा सकते हैं। एंगेजिंग पेरेंट्स भी हो गए अब यहाँ पर, बट उनको भी पेरेंट्स का भी सपोर्ट मिल रहा है, स्टूडेंट्स को भी, और मोटिवेट हो रहे हैं पेरेंट्स कि हाँ उनके बच्चों को कुछ ना कुछ नया सीखने को मिल रहा है। लीडिंग फ्रॉम दी फ्रंट, तो गुप्ता एक एक्शन प्लान उन्होंने बनाया जिसमें वो वर्चुअल एंगेजमेंट स्ट्रेटेजी को उन्होंने इंक्लूड किया। उन्होंने कभी टीचिंग के लिए वो शाई अवे नहीं हुए, एक मैथ टीचर थी लेकिन उन्होंने सीरीज ऑफ वीडियोस बनाई under the theme math magic, ताकि उनके स्टूडेंट्स उसको अच्छे से लर्न कर पाए। एक someone leading from the front वो एक तरीके से हुई। तो काफी सारे स्टूडेंट्स हैं, काफी सारे टीचर्स हैं जो यहाँ से इंस्पायर हुए, उनको ये आइडिया अच्छा लगा और इस, इस टाइम पे काफी जब आप इस आइडिया को इम्प्लीमेंट करते हो, जो जो सजेशन आते रहते हैं वो इंक्लूड होते रहते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए शुक्रिया। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इसी तरीके की वीडियो और चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें दोस्तों, और वीडियो को शेयर करें ताकि जब किस कोई भी जो आपकी एजुकेशन फील्ड में है या किसी भी तरीके से आप मोटिवेट करना चाहते हैं किसी को, तो वीडियो को शेयर जरूर करें। और जो लोग नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरीके की वीडियो जैसे अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई मोटिवेशन स्टोरी के साथ। Thank you so much, bye bye, take care, stay home, stay safe.